नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरजीत श्यामल और आप देख रहे हैं WorkerVoice.in। दोस्तों, जो लोग आप में से Delhi में काम करते हैं उनके लिए Delhi सरकार ने सैंतीस प्रतिशत न्यूनतम वेतन बढ़ाया था, जिसको कि सुप्रीम कोर्ट ने मंजूरी दी थी 2019 अक्टूबर में। उसके बाद 22 अक्टूबर 2019 को एक नोटिफिकेशन निकला था और जिसके हिसाब से आपका चौदह आठ सौ बयालीस न्यूनतम वेतन हो गया था। और अभी दूसरा उसके बाद जो डीए का नोटिफिकेशन अप्रैल 2020 को और अक्टूबर 2020 को जो निकलना था, वो दोनों एक साथ 7 दिसंबर 2020 को निकला है। और जिसके बाद लेबर कमिश्नर ऑफिस का जो Website है, जिस पे कि करंट मिनिमम वेज जाके आप देखते थे, उसको अपडेट हो जाना चाहिए था, लेकिन पिछले कई सालों से उसको अपडेट नहीं किया गया। आपको बता दूं कि इसके बारे में एक साल पहले तकरीबन हमने एक मेल भी किया था और लेबर कमिश्नर ऑफिस में फ़ोन भी किया था, तब भी उसको अपडेट नहीं किया गया। इसके बाद हम लोग लगातार Tweet करते रहे, लेकिन अचानक से आप जाकर के देखिएगा तो एक तरह से वो अपडेट हो गया है, लेकिन अब दूसरे तरीके से आपको दिखेगा। पहले जिस तरह आपका कॉलम वाइज टेबल वाइज दिखता था वैसा नहीं दिख रहा है, लेकिन कई लोगों का कमेंट्स आ चुका है। जो नोटिफिकेशन है दिसंबर 2020 वाला, यानी कि अपडेटेड जो न्यूनतम वेतन का नोटिफिकेशन है, वो हम लेबर कमिश्नर ऑफिस से कहाँ डाउनलोड कर सकते हैं, आज मैं लाइव जा कर के Website पे दिखाऊंगा और कहाँ कैसे आपको जाना है, कैसे डाउनलोड करना है। इसके साथ ही 1 अक्टूबर 2020 से लेकर के 31 मार्च 2021 तक आपका न्यूनतम वेतन क्या होगा, इन सारी बातों की जानकारी के लिए आप इस वीडियो पे अंत तक बने रहें। और इसके साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर क्लिक करें, ताकि हम इस चैनल पर आप वर्कर से संबंधित जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो आइए दोस्तों, हम इसको स्टेप बाय स्टेप करके जानते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें। दोस्तों, अगर एक तरह से हम देखें तो जिस प्रकार से Delhi ka nyuntam vetan सैंतीस प्रतिशत हाइक हुआ है, अगर पूरे Delhi के अंदर अगर जाकर के एक सर्वे किया जाए तो आपको लगेगा कि मात्र 10 परसेंट लोगों को ही बढ़ा हुआ न्यूनतम वेतन मिल रहा है। कई लोग के कमेंट्स लगातार आते रहते हैं कि उनको न्यूनतम वेतन भी नहीं मिल रहा। कोई लोग दस हज़ार में काम कर रहे हैं, कोई बारह हज़ार में काम कर रहे हैं, बारह बारह घंटा काम कर रहे हैं। अगर जो लोग बारह हज़ार में बारह घंटा काम कर रहे हैं, इसका मतलब आप समझ सकते हैं उनकी सैलरी पाँच हज़ार छः हज़ार से अधिक नहीं हुई। इसमें कहीं ना कहीं रोल सरकार का और लेबर विभाग का है। अगर आप देखेंगे तो जो काम सरकार को करना चाहिए वो अगर काम कर रही होती सरकार, जो कानून सरकार ने दावा किया था, जेल का प्रावधान, न्यूनतम वेतन नहीं देने वाले को हम भेजेंगे, इसके अलावा पचास हज़ार जुर्माने का प्रावधान, अगर उस पर सरकार सख्ती से कार्रवाई करती तो मुझे नहीं लगता कि कोई एम्प्लॉयर आपको न्यूनतम वेतन देने से मना करता या फिर आपको ऑटोमेटिक ये लागू हो जाता। अब चूंकि सरकार की तरफ से सख्ती नहीं है, लेबर विभाग भी इस तरह का कुछ कर नहीं रहा है। अगर जो लोग भी कंप्लेन करते हैं उनको नौकरी से निकाल दिया जाता है और लेबर विभाग में आप कंप्लेन लगाते हैं और सही तरीके से उसकी सुनवाई नहीं होती है। लेकिन जो छोटा से छोटा मैटर है, अब ये देख लीजिए लेबर कमिश्नर ऑफिस का Website, एक दिन में अपडेट होना चाहिए था, जो कि पहले अपडेट हो जाया करता था। आखिर ये डेढ़ साल से क्यों नहीं अपडेट हुआ? कई बार मेल करने के बाद इसके लिए बार बार Tweet किया गया, Complaint किया गया, उसके बाद जाकर के अपडेट किया गया है, जबकि एक छोटा सा काम था। अब इससे फ़ायदा क्या है? जो मालिक हैं उनको फ़ायदा ये है कि जहां चौदह आठ सौ बयालीस न्यूनतम वेतन मिलना चाहिए था, वो उस Website को दिखा करके मजदूर को चौदह हज़ार रुपया ही दे रहे थे। इससे उनका आठ सौ बयालीस रुपये का पर महीना पर मजदूर बचत हो रहा था। तो यह केवल लेबर कमिश्नर ऑफिस की एक छोटे से लापरवाही से हो रही थी। तो आइए हम सबसे पहले ये देख लेते हैं कि क्या अपडेट किया गया है, पहले कैसे दिखता था और अपडेट कैसे करना चाहिए था और अभी नोटिफिकेशन कहाँ जा करके कैसे डाउनलोड करेंगे। दोस्तों, जैसे ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे तो इस पोस्ट का हमारा लिंक आपको मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करेंगे तो इसमें हमने पूरी जानकारी दी है और इसके साथ ही ये बताया है कि अभी एक साथी अजय कुमार ने इसके बारे में हाल ही में Tweet किया था और मुझे भी उस Tweet के लिंक में रखा था और मैंने भी उसको रिट्वीट किया था और उसमें इन्होंने यही बताया था कि दिल्ली लेबर कमिश्नर ऑफिस का जो Website है दो नवंबर 2018 को, यानी कि अभी से दो साल पहले अपडेट किया गया है और इसको अपडेट किया जाए क्योंकि यहाँ पे जो न्यूनतम वेतन है, जैसा कि मैंने बताया, चौदह हज़ार रुपया दिखा रहा था, जबकि इसको चौदह आठ सौ बयालीस उस समय होना चाहिए था। अभी तो खासकर ये बढ़ चुका है और इसके बारे में अभी कितना न्यूनतम वेतन होगा इसके लिए आप इस पोस्ट पे आएंगे तो हमने यहाँ पे जानकारी दी है। एक दस दो हज़ार बीस से लेकर के इकतीस तीन दो हज़ार इक्कीस तक आपका मंथली वेज कम से कम कितना होना चाहिए और डेली कितना होना चाहिए इस टेबल में दिया है। और इसके साथ ही सबसे लास्ट में जाएंगे, Delhi सरकार के लेबर कमिश्नर ऑफिस का जो Website है उसका लिंक दिया, इसको जैसे ही क्लिक करेंगे तो सीधे आप चले जाएंगे। ऐसे आपको बता दूं कि आप google में भी जाकर के Delhi labour commissioner office search करते हैं तो आपको ये वाला Website आपके सामने दिखाएगा, जिसमें कि आपको लेफ्ट साइड से मिनिमम वेज के अंदर आना होगा। मिनिमम वेज को क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही आपका करंट मिनिमम वेज का ये पेज खुल जाएगा और जिसमें आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा अलग तरीके से अपडेट किया गया है इसको। और सबसे पहले जो अठारह दस दो हज़ार अठारह का नोटिफिकेशन यहाँ पे दिखा रहा है, उसके बाद तेईस दस को यानी कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के बाद जो लेटेस्ट ऑर्डर था वो दिखाया गया और अभी जो महंगाई भत्ते का सात बारह दो हज़ार बीस को यहाँ पे है और इसको क्लिक करेंगे तो क्लिक करते ही आपके सामने जो नोटिफिकेशन का कॉपी है जिसमें कितना न्यूनतम वेतन अभी के हिसाब से है वो आपको दिखाएगा, जिसको दिखा करके आप अपने एम्प्लॉयर से अपने विभाग में मांग कर सकते हैं और अगर नहीं दे तो यही लेबर कमिश्नर ऑफिस में इसी नोटिफिकेशन के आधार पर आप शिकायत भी लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं कि सात बारह दो हज़ार बीस का ये नोटिफिकेशन है और इसमें आपका एक दस दो हज़ार बीस से ये वाला टेबल जैसा कि हमने बताया है उसी प्रकार का, और एस सी यादव जो कि अभी लेबर कमिश्नर है उनका यहाँ साइन भी है। कई लोग पूछ रहे थे कि भाई कहाँ मिलेगा ये नोटिफिकेशन, इसलिए मैं इसकी जानकारी दे रहा हूँ। पहले जो साइट है वो इस तरह का दिखता था, जिसको कि अब सीधा इन्होंने चेंज कर दिया है। केवल नोटिफिकेशन नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे दिखेगा और यहाँ पे आके डाउनलोड कर सकते हैं। और इसके बारे में आपका कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करेंगे और अधिक से अधिक शेयर करेंगे ताकि अधिक से अधिक साथियों तक ये जानकारी पहुंच पाए। इसके साथ ही विदा लेता हूं, जल्द ही एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।